नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, पूरी दुनिया में हाहाकार मच गया है। रावण ने महिलाओं के बारे में तीन ऐसे सच बताए कि जिन्हें जानकर आप भी कहेंगे कि सही में रावण एक बहुत बड़ा ज्ञानी था। रावण ने कहा था कि ऐसी महिलाओं से जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी दूर हो जाना ही सही है। और भी कई सारी बातें बताई थीं जिसे जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। रावण की इन बातों को जानकर आप भी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। दोस्तों, रावण की बात करें तो रावण रामायण का एक मुख्य पात्र था। रावण लंका का राजा था। वह अपने दस सिरों के कारण भी जाना जाता था। शास्त्रों के अनुसार रावण महापंडित एवं महाज्ञानी था, जिसे हर बात का ज्ञान था। रावण इतना ज्ञानी था कि उसे पहले से ही अंदाज़ा लग जाता था कि आगे क्या होने वाला है। दोस्तों, रावण भले ही राक्षस था, लेकिन माता सीता का अपहरण उसने अपनी मर्यादा में रहकर किया था। उसने अपनी छाया तक नहीं पड़ने दी थी माता सीता पर। लेकिन रावण ने एक गलती की थी कि रावण को अपने अमर होने और सोने की लंका पर इतना घमंड था, इसी कारण उसने खुद ही अपना अंत कर लिया। लेकिन दोस्तों, रावण ने महिलाओं के बारे में ऐसी बातें बताई जिसे जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। महिलाओं के बारे में वह तीन बातें जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, तो चलिए जानते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नंबर एक, रावण ने अपने प्राण त्यागने से पहले ये भी बताया था कि स्त्रियों के पेट में कोई भी राज छुप नहीं सकता, भले ही आप स्त्रियों के कितने भी सगे संबंधी क्यों ना हों, वह आपका भांडा कभी न कभी फोड़ ही देती हैं। ऐसे में स्त्रियां गुप्त राज को आग की तरह फैला देती हैं। इसी वजह से कभी भी किसी भी स्त्री को अपनी गुप्त बातें ना बताएं। अगर ऐसा किया जाए तो स्त्रियां हमारे विनाश का कारण कभी भी बन सकती हैं और ये बात बिल्कुल सही भी है। नंबर दो, रावण ने ये भी बताया है कि स्त्रियां अपनी किसी भी बात से बहुत ही जल्दी पलट जाती हैं और ऐसे में ये कभी सत्य नहीं बोलती। यही कारण है कि स्त्रियों के काफ़ी सोच विचार करने के बाद ही भरोसा करना उचित माना जाता है। ऐसे में स्त्रियां लोगों के बीच लड़ाई झगड़े भी करवा सकती हैं। अब आप खुद ही अपने दैनिक जीवन में इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रावण द्वारा कही गई इन सभी बातों को आप सत्य मानते हैं या असत्य। नंबर तीन, स्त्री का लालच। रावण ने अपने प्राण त्यागने से पहले स्त्रियों के बारे में ये कहा था कि स्त्रियां बहुत ही ज़्यादा मतलबी होती हैं और वह अपना मतलब निकलवाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हैं, फिर चाहे उसके लिए आपको धोखा ही क्यों ना देना पड़े या किसी को रास्ते से क्यों ना हटाना पड़े या फिर किसी को अपनाना पड़े। ऐसे में स्त्रियां अपने लालच में कुछ भी कर सकती हैं। ऐसे में आप इस बात का फैसला खुद ही कर सकते हैं कि स्त्रियों के बारे में बताई गई ये बातें किस हद तक सच है। और दोस्तों, स्त्रियां किसी भी इंसान के बहकावे में बहुत जल्द आ जाती हैं और किसी के भी जाल में फंस जाती हैं, फिर चाहे वह मर्द हो या कोई औरत। और ऐसे में दूसरों की बातों में आकर स्त्रियां अपने ही घर का विनाश बड़े ही आसानी से कर लेती हैं। दोस्तों, स्त्रियां जब क्रोध में आती हैं वह सामने वाले को कभी नहीं छोड़ती, फिर चाहे वह उसका पति ही क्यों ना हो। दोस्तों, रावण की कही हुई बातों को आप कितनी लाइक देंगे? जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। धन्यवाद।